E.D. और B.J.P. पर बैक टूबैक ट्वीट कर मुखिमत्री उपेश बगेल ने करारा हमला किया है CM ने कहा कि मैंने पहले कहे रखा था कि जैसे जैसे चुनाव समीप आएगा E.D. IT. स्थाई रूप से 36 गड़ में रहे कर नए-नए शड़ी अंतर करेंगे इनके शड़ी अंतरों को हम पहले भी बेनाकाप कर चुके हैं यदि इनको लगता है कि इनकी हरकतों से 36 गड़ की जनता डर जाएगी तो ये उनकी गलत फेहमी है मुखिमत्री उपेश बगेल ने आगे कहा कि E.D. के अधिकारी आपसी बातचीत में कह रहे है कि भाजपा हमारे भरों से चुनाओ लड़ना चाहती है तीन साल हो गया है क्या जब्त किया क्या मिला अब तक नहीं बता पाए वही मुखिमत्री उपेश बगेल ने ये भी कहा कि भाजपा के ब्रश्ट अचार पर बजरंग बली का गदा पढ़ने वाली है अभी मैं लगातारे बोलता रहा कि एडिके अधिकारी आफिस में बुला के मारपीट कर रहे हैं धमका रहे हैं परजनों को प्रताडिक करने की बात हो रही है उसको परजी के इसमें फसानी की बात कही जा रही है महिलाओं को भी रात रात बर नियम विरुद उसे पूछताच कर रहे हैं खाने नहीं दे रहे हैं खाने भोजन दे दिये तो पीने नहीं दे रहे हैं सोनी नहीं दे रहे हैं और इस प्रकार से प्रताडित कर करके उन्हें जवरिया हस्ताक्षर करा लिए प्रेस जो नोट है वो पहले से काईट डोक आता है और उसमें हस्ताख्षर करने कि लिकाते हैं नहीं करोगे तो जेल भेजने की धंकी नहीं तो तुम्हारे परिवार के लोगों को प्रताडित करेंगे फर्जी केसम फसाद हैंगे इस प्रकार के धंकी दे दे के उन्होंने ये हस्ताचर कराए और ये तीन साल के अब इधी बीच जाने के बाद भी कोईला में पांसो करोड के बोले इसमें दो हजार करोड बोल रहे हैं लेकिन कोई चला चल संपत्ति जब्त किया आपने अब किया है तीन साथ से आप जांच कर रहे हूं आई टी यहां लगे वे हैं चला चल संपत्ति कहां जाएगा क्यों जब नहीं किये कितनी रासी है आवाज करें दो हजार करोड तो यह आरोप है वह पूर्णता मिध्या है गलत है निंदनी है भाजपा के राजनीतिक एजेंट के काम हैं भारती जनता पार्टी के चुनाओं में फायदा दिलाना क्योंकि भारती जनता पार्टी आप सब जानते हैं कि 36 गड़ में हैं उसके पास कोई मुद्दा नहीं है और एडी के अधिकारी आपास में बाद ही करते हैं कि हमारे भरोसिश भारती जनता पार्टी चुना प्रवाइब कर रही है उसको मदद करना उनका काम है अभी लगातार इस प्रकार से और भी यह सडियन त्रियों करेंगे दब अब यह लोग यह अदिकारी है भारती जनता पार्टी के समय 15 साल जो नियम थे उसको निकाल के देख ले और हमारे सासनकाल में जो नियम निकले हैं आएदन के उसको देख ले उसमें तो ब्यक्ति गत्रुप्षिजास जन्पस कर्यालें उपसित होना पड़ता था यहां तो आनलाइन आप भर रहे हैं दूसरा चेक लेने के लिए आना पड़ता था अब उनके खातिम सीधा जा रहा है तो और नियम कों से है जितने नियम हो सबसित्स बेठे आएदन कर रहे हैं एक मेंने सकतर हजार लोग अधेन कर ली है मतले एक लाग सत्तेईसे जार लोग किजिए सतर हजार उसे भेरिफाइब करके उसकी खातें पैसा भी डालने काम हुग तो यह इनके पास कोई काम ही नहीं है इनके गव माता के नाम से वोट म जा जा रहा है बेलकुल पूर्ड महुंगर के साथ सरकार कांग्रेस की बन रही है और बजरंग वली है यह भ्रश्टा जारियों के सर्फ एक जदा जरूर मारें जल्माने का केंपेंग के दौरारeeee देखो ऐसा है कहichtig उसको अब क्या रहता है कि कि एक घर छोड़ के दूसरी घर में जाते हैं तो उसको बार-बार निष्ठा बताना पड़ता है तो वो भारती जंता प्यायन है और सारी लियुख का पड़रा है झाल झाल